दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रणब मुखर्जी के बारे में। आप इस इमेज में देख सकते हैं, ये भारत के तेरहवें राष्ट्रपति थे, ये पूर्व राष्ट्रपति थे प्रणब मुखर्जी। यहाँ पर इनसे रिलेटेड जो भी महत्वपूर्ण फैक्ट बनेंगे एग्जाम के दृष्टिकोण से, वो सभी के सभी प्रश्न, वो सभी के सभी टॉपिक्स, वो सभी के सभी तथ्य जो भी महत्वपूर्ण है आपको यहाँ पर इस पीडीएफ में देखने को मिलेगा। ये पीडीएफ में आपको 20 एमसीक्यूज भी देखने को मिलेगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं, सभी चीज़ों को मैंने काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे लिखा है, काफ़ी आसान भाषा में, ताकि आप इसे काफ़ी अच्छे तरीके से याद रख सकें। देखिए, यहाँ पे मैं दो पॉइंट पढ़ के आपको बताता हूँ। पहला पॉइंट है, प्रणब मुखर्जी का जन्म 11 दिसंबर 1935 को पश्चिम बंगाल के वीरभूम जिले के किरनाहर शहर के निकट स्थित मेराती गांव के एक ब्राह्मण परिवार में कामदा किंकर मुखर्जी और राजलक्ष्मी मुखर्जी के यहाँ हुआ था और चौरासी वर्ष की उम्र में दिल्ली में 31 अगस्त 2020 को इसकी मृत्यु हो गई। तो इसी तरह के सभी चीज़ों को यहाँ पर इस पीडीएफ में सम्मिलित किया गया है। इसका राजनीतिक परिचय, इसके राजनीतिक जो जीवन थे उसके बारे में, इसका जो भी शिक्षा था, वो सभी चीज़ों को यहाँ पर इस पीडीएफ में काफ़ी अच्छे तरीके से मैंने बताया है। अब यहाँ पे इसके बारे में जब आप इसे डाउनलोड करेंगे, सबसे पहले आपको बता दूं कि आप इसका पीडीएफ कहां से प्राप्त करेंगे। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोस्तों एक टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, वहां पे जाइए और इसका पीडीएफ को प्राप्त कीजिए। और साथ ही इसी टॉपिक से रिलेटेड जितने भी महत्वपूर्ण एमसीक्यूज बनते हैं, यहाँ पर मैंने 20 एमसीक्यूज को चुना है जो आपके आने वाले किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकते हैं। तो इसे ध्यान रखते हुए मैंने इसे तैयार किया गया, मैंने इसे तैयार किया है। तो आप इसे पूरा वीडियो को ध्यानपूर्वक देखें और यहाँ पे आप देखें कि 20 में से आपसे आपके कितने प्रश्न यहाँ पे सही होते हैं। तो हम यहाँ पे एक एक करके सभी प्रश्न को देखेंगे। यहाँ पे जो भी थ्योरी था ऊपर में, जो भी इससे रिलेटेड जो भी महत्वपूर्ण तथ्य थे, वो यहाँ पे मैं वो सब नहीं बताने वाला हूँ। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे मैं 20 एमसीक्यू जो है वो बताने वाला हूँ। अगर आपको ये पूरा पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें, उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। वहाँ पर जाके जितने भी पुराने पीडीएफ है हमारे द्वारा भेजे गए, वो सभी पीडीएफ को आप वहाँ पर एक्सेस कर पाएंगे और इसे यूज कर पाएंगे। तो ये निसंदेह ही आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। आने वाले समय में जो भी एग्जाम होंगे, यहाँ से हो सकता है कि एक दो प्रश्न देखने को आपको मिल जाए। तो इस वीडियो में हम बेसिकली बात करेंगे प्रणब मुखर्जी से यहाँ पे 20 एमसीक्यूज के बारे में। तो हमारा पहला प्रश्न है, भारत के पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी का जन्म कब और कहाँ हुआ था? ये काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न हो जाता है, ये जन्म कब और कहाँ हुआ था। तो देखिए, जन्म जो हुआ था इसका, ये 11 दिसंबर 1935 को पश्चिम बंगाल में हुआ था। ठीक है, तो आप ये ध्यान रखिएगा, 11 दिसंबर 1935 को प्रणब मुखर्जी का जन्म पश्चिम बंगाल में हुआ था। अब यहाँ पे ध्यान रखिएगा, 1935, 1935 में ही 1 अप्रैल 1935 को क्या हुआ था, आप सभी को ध्यान होना चाहिए। 1 अप्रैल 1935 को क्या हुआ था, आरबीआई का गठन हुआ था, भारतीय रिजर्व बैंक का गठन हुआ था। ये भी चीज़ आप ध्यान रखिएगा, 1 अप्रैल 1935 को भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना हुआ था। तो ये दोनों चीज़ों को ध्यान रखिएगा। ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ पैंतीस पश्चिम बंगाल में पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी का जन्म हुआ था। अब उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे और देखेंगे दूसरा प्रश्न।
ये सभी प्रश्न आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं, तो इस पूरे वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखिए। तो यहाँ पे हमारा जो दूसरा प्रश्न है, भारत के पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी की मृत्यु हाल ही में कब और कहाँ हुआ है? तो अभी हाल ही में इसकी जो मृत्यु हुई है ये 31 दिसंबर उन्नीस, दो हज़ार बीस को नई दिल्ली में हुआ है। 31 दिसंबर 2020 को नई दिल्ली में हुआ है। जब ये मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ तो आज ही 31 दिसंबर 2020 है, अभी से तकरीबन आधे घंटे पहले इसका देहांत हुआ है। तो ध्यान रखिएगा, इसका जो आंसर होगा 31 दिसंबर 2020 होगा। चलिए उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे तीसरे नंबर प्रश्न के बारे में। तीसरा प्रश्न है हमारा, प्रणब मुखर्जी भारत के कौन से राष्ट्रपति थे? यहाँ पे क्रम आपसे पूछा जा रहा है कि कौन से क्रम के राष्ट्रपति थे। तो ये सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न बन जाता है, ये वीवीआई प्रश्न है, आपसे ध्यान रखिएगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये प्रश्न निश्चित तौर पे पूछा जाएगा। तो प्रणब मुखर्जी भारत के तेरहवें राष्ट्रपति थे। ऑप्शन नंबर सी हमारा इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। जो प्रणब मुखर्जी थे ये भारत के तेरहवें राष्ट्रपति थे, इस बात का ध्यान रखिएगा। और उसके बाद हमारा नेक्स्ट प्रश्न होगा इसी में, चौथा प्रश्न है, प्रणब मुखर्जी को भारत रत्न से कब सम्मानित किया गया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, प्रणब मुखर्जी को भारत रत्न से कब सम्मानित किया गया था? इस प्रश्न का हमारा आंसर होगा 26 जनवरी 2019 को, यानी कि ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर होगा। 26 जनवरी 2019 को भारत रत्न से प्रणब मुखर्जी को सम्मानित किया गया था। उसके बाद हमारा नेक्स्ट प्रश्न है, प्रणब मुखर्जी किस पार्टी के वरिष्ठ नेता थे? हालांकि ये किसी अन्य और भी पार्टी से जुड़े हुए थे, लेकिन यहाँ आपसे पूछा जा रहा है मेन रूप से जो भी वरिष्ठ नेता होता है किसी एक खास पार्टी का होता है। तो जो प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि प्रणब मुखर्जी किस पार्टी के वरिष्ठ नेता थे, तो इसका जो हमारा आंसर होगा ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का होगा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर होगा। जब इसके बारे में जो भी मैंने थ्योरी यहाँ पे ऊपर दिया था पीडीएफ में, जब वहाँ पे पढ़ेंगे, यहाँ पे कुछ दुविधा हो गई थी, कुछ विवाद हो गया था, जिस वजह से यहाँ पे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से ये कुछ समय के लिए अलग हुए थे और इन्होंने एक पार्टी का भी गठन किया था। ये सभी चीज़ों को मैंने वहाँ पे काफ़ी अच्छे तरीके से लिखा है, आप चाहें तो उसे आराम से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। अब उसके बाद हम आते हैं आगे अगला प्रश्न पे। छठा नंबर प्रश्न है हमारा यहाँ पर, प्रणब मुखर्जी ने भारत के तेरहवें राष्ट्रपति के रूप में गोपनीयता की शपथ कब ली थी? तो ये जो गोपनीयता की शपथ लिया था तेरहवें राष्ट्रपति के रूप में, यहाँ पे इसका जो आंसर होगा 25 जुलाई 2012, यानी कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हमारा इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। 25 जुलाई 2012 को इन्होंने तेरहवें राष्ट्रपति के रूप में शपथ लिया था। ध्यान रखिएगा 25 जुलाई 2012 इसका राइट आंसर होगा। अब उसके बाद हमारा सातवां नंबर प्रश्न, ये भी प्रश्न महत्वपूर्ण है, प्रणब मुखर्जी इनमें से किस किताब के लेखक हैं? इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, मुझे लगता है कि ये प्रश्न निश्चित तौर पर पूछा जाएगा। तो प्रणब मुखर्जी इनमें से किस किताब के लेखक थे? तो इसका आंसर जो होगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हमारा। यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा option number A, the Colossian years उन्नीस सौ छियानवे से 2012। तो ध्यान रखिएगा इस प्रश्न का हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अब उसके बाद हम नेक्स्ट प्रश्न में बढ़ेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा आठवां नंबर प्रश्न, प्रणब मुखर्जी का तेरहवें राष्ट्रपति के रूप में कौन सा कार्यकाल सही है? जो तेरहवें राष्ट्रपति के रूप में इन्होंने शपथ ली थी, ये कौन सा कार्यकाल यहाँ पे सही होगा? तो आठवें नंबर का हमारा इस प्रश्न का आंसर होगा 25 जुलाई। मैंने आपको बताया था कि 25 जुलाई को इन्होंने गोपनीयता की शपथ ली थी, तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हो जाएगा। 25 जुलाई 2012 से लेकर 25 जुलाई 2017 तक ये तेरहवें राष्ट्रपति के रूप में इसका कार्यकाल है, तो इस बात का ध्यान रखिए। अब उसके बाद हमारा अगला प्रश्न है, नवा नंबर प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं आप। ये प्रश्न है, प्रणब मुखर्जी जब राष्ट्रपति थे कि समकालीन भारत के प्रधानमंत्री निम्नलिखित में से कौन थे? तो जब ये राष्ट्रपति बने थे तो उस समय जो भारत के प्रधानमंत्री थे तो प्रधानमंत्री थे मनमोहन सिंह। ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर होगा। इस तरह के प्रश्न महत्वपूर्ण हो जाते हैं, किसी भी कंपेरेटिव एग्जाम के दृष्टिकोण से हो सकता है आने वाले समय में आपसे पूछ लिया जाए। और उसके बाद हमारा दसवां प्रश्न है, प्रणब मुखर्जी जब राष्ट्रपति थे कि समकालीन प्रणब मुखर्जी के समकालीन भारत के उपराष्ट्रपति कौन थे? यानी कि जिस समय ये राष्ट्रपति बने थे उस समय उपराष्ट्रपति कौन थे? तो यहाँ पर इस प्रश्न का जो हमारा आंसर होगा, इस प्रश्न का दसवां का ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि Hamid Ansari. Option number A answer होगा, राइट आंसर हामिद अंसारी थे। उसके बाद हमारा नेक्स्ट प्रश्न होगा, श्री प्रणब मुखर्जी से पूर्व भारत के राष्ट्रपति कौन थे? श्री प्रणब मुखर्जी से पूर्व भारत के राष्ट्रपति इनमें से कौन थे? तो ये प्रतिभा देवी सिंह पाटिल थे। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हमारा इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रतिभा देवी सिंह पाटिल इससे पहले भारत के राष्ट्रपति थे। और उसके बाद अगला प्रश्न है, श्री श्री प्रणब मुखर्जी के बाद भारत के राष्ट्रपति कौन थे या फिर हैं? तो प्रणब मुखर्जी के बाद जो भारत के राष्ट्रपति बने थे तो वो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा बारह का ऑप्शन नंबर ए, यानी कि Ramnath Kovind. Option number A यहाँ पर राइट आंसर होगा रामनाथ कोविंद। ठीक है, अब उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट प्रश्न पे। तेरह नंबर प्रश्न है हमारा कि पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी की मृत्यु कितने वर्ष में हुई है? ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तेरह नंबर प्रश्न, पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी की मृत्यु कितने वर्ष में हुई है? तो ध्यान रखिएगा ये चौरासी वर्ष की आयु में दिल्ली में इसका निधन हुआ था एक अस्पताल में। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, चौरासी वर्ष की आयु में। उसके बाद अगला प्रश्न है, चौदह नंबर प्रश्न है, प्रणब मुखर्जी को भारत रत्न से कब सम्मानित किया गया था? महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप समझ सकते हैं इस तरह के प्रश्न कई बार एग्जाम में देखने को मिला है। तो चौदह नंबर प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा 2019 को इसे भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। अभी मैंने आपको बताया था, अगर आपको याद हो, प्रणब मुखर्जी को भारत रत्न से 2019 में सम्मानित किया गया था। और उसके बाद हम नेक्स्ट प्रश्न में चलेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है, पंद्रह नंबर प्रश्न है, प्रणब मुखर्जी को पद्म विभूषण से कब सम्मानित किया गया था?
इसको पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। पंद्रह का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 2008। 2008 में इसे पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था, जबकि 2019 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। और इसके बाद हमारा नेक्स्ट प्रश्न है सोलह नंबर प्रश्न, प्रणब मुखर्जी की पत्नी का क्या नाम था? ये भी महत्वपूर्ण हो जाता है, लेकिन एग्जाम के दृष्टिकोण से उतना महत्वपूर्ण नहीं है कि एक पूछा जाएगा, तो ध्यान ध्यान रखिएगा इसका जो इसकी पत्नी का जो नाम था ये शुभ्रा मुखर्जी था, यानी कि ऑप्शन नंबर ए से राइट आंसर होगा इस प्रश्न का, सोलह का right answer option number A Shubhra Mukherjee. और उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है हमारा सत्रह नंबर प्रश्न, किस वर्ष प्रणब मुखर्जी का विवाह हुआ था? ये महत्वपूर्ण है इसलिए कि देखिए पंद्रह सॉरी किस वर्ष प्रणब मुखर्जी का विवाह हुआ था, तो इसका जो राइट आंसर होगा सत्रह का वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ सत्तावन को। उन्नीस सौ सत्तावन को प्रणब मुखर्जी का विवाह हुआ था, तो इस बात का ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है प्रणब मुखर्जी की कितनी संतानें थी? तो इस प्रश्न का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि तीन संतान। प्रणब मुखर्जी का तीन संतान था, तो इसे ध्यान रखिएगा तीन संतान हो जाएगा। और उसके बाद उन्नीस नंबर प्रश्न है, इनमें से कौन प्रणब मुखर्जी का संतान नहीं है? तो ध्यान रखिएगा शमिष्ठा, अभिजीत और इंद्रजीत ये सभी प्रणब मुखर्जी के संतान थे, जो कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी में आपको दिख रहा है देवेंद्र, ये प्रणब मुखर्जी के संतान नहीं थे, तो राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर डी देवेंद्र। और इसके बाद हमारा अगला और अंतिम प्रश्न जो होगा, ये प्रणब मुखर्जी किस विश्वविद्यालय से शिक्षा ग्रहण किए थे? तो प्रणब मुखर्जी जो शिक्षा ग्रहण किए थे, तो ये कोलकाता विश्वविद्यालय से ग्रहण किए थे। यहाँ पे मैंने इसके बारे में आपको डिटेल में बताया था, सॉरी डिटेल में बताया नहीं था, बल्कि ये इसके पीडीएफ में मैंने डिटेल में डाला है, आप यहाँ पे जाके इसे देख सकते हैं, इसके बारे में जान सकते हैं। तो राइट आंसर जो होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे इस प्रश्न का होगा। तो आई होप कि यहाँ पर आप 20 में से काफ़ी अधिक प्रश्नों को यहाँ पे सही से सॉल्व किए होंगे। अगर आपको नहीं भी आ रहा होगा तो इस वीडियो को देखने के बाद आप काफ़ी सारी चीज़ें सीखे होंगे। जब आप इसको पीडीएफ को डाउनलोड करेंगे तो यहाँ पे आपको अंत में पीडीएफ का इसका आंसर भी दिया गया है, आप वहाँ पे इसका आंसर भी देख सकते हैं। तो ये सभी आंसर है, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर जाके इसका पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर इसका जो टेलीग्राम ग्रुप है हमारा, टेलीग्राम ग्रुप पे भी ये सभी पीडीएफ आपको अरेंज किया जाता है, वहाँ पे जाके इसे प्राप्त कर सकते हैं। देखिए टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ने का फायदा आपको सबसे बड़ा ये होगा कि मैंने जो भी प्रीवियस पीडीएफ वहाँ पे डाले हैं एग्जाम से रिलेटेड, वो सभी को आप एक्सेस कर पाएंगे, सभी को डाउनलोड कर पाएंगे और सभी को देख पाएंगे। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। और आपको बता दूं कि हमारा जो छियासठवीं BPSC के लिए टेस्ट सीरीज चल रहा है, इस BPSC का छियासठवीं BPSC प्री के लिए, अगर आप उसे ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज्वाइन कीजिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में तमाम जानकारियां दी गई है और इसका जो फी रखा गया है काफ़ी कम कीमत रखा गया है, यानी कि जो मार्केट में जितने भी टेस्ट सीरीज चलते हैं उसमें से सबसे कम कीमत हमारा टेस्ट सीरीज का है। आप इसका डेमो पीडीएफ के लिए हमारे इस व्हाट्सअप नंबर पर जो आपको यहाँ पर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है वहाँ पर जाके पीडीएफ लिख के, डेमो पीडीएफ लिख के या फिर टेस्ट सीरीज लिख के भेज सकते हैं या फिर paid लिख के भेज सकते हैं। तो आप चाहें तो हमारे टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं। केवल उनचास रुपये इसका कीमत रखा गया है, उनचास रुपये पे करके आप हमारे टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर पाएंगे।
तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा कृपया कमेंट करके अपने राय जरूर लिखिएगा। आपका एक राय, एक कमेंट जो होता है, एक सुझाव जो होता है, वो हमारे लिए काफ़ी उपयोगी होता है। चाहे आपका किसी प्रकार का सुझाव हो, कोई शिकायत हो, इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाइए और कमेंट कीजिए। चलिए धन्यवाद।